Hello guys, hi tech Pintu में आप लोग का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। गाइस सर आज की इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि आप फ्लिपकार्ट पे ईएमआई पे फ़ोन कैसे ले सकते हो या कोई भी प्रोडक्ट्स इलेक्ट्रॉनिक हो, जैसे स्मार्ट टीवी, फ्रिज, कैमरा आदि आप कैसे ऑनलाइन मंगा सकते हो, वो भी बिना पेमेंट का लोन पे। तो गाइस सर सबसे पहले आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। अगर चैनल पे नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मैं इस तरीके का वीडियो हमेशा अपलोड करता रहता हूँ। तो गाइस ये भी बात तो आपको पहले से भी पता होगा कि बिग बिलियंस डे अभी चल रहा है और काफ़ी सारा ऑफ़र आपको मिल रहा है। बहुत सारे प्रोडक्ट पे बहुत ही अच्छा अच्छा ऑफ़र मिल रहा है, बहुत सारा डिस्काउंट आपको मिल रहा है। तो बिग बिलियंस डे में सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना फ्लिपकार्ट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप जो भी चाहिए, जैसे मुझे ओप्पो का कोई फ़ोन चाहिए तो मैं ओप्पो का फ़ोन अपना सर्च करके मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से क्या करना है, ऑर्डर वाले ही सारा प्रोसेस आपको अपनानी है। तो सबसे पहले मैं बाय नो पे नीचे में आके क्लिक कर लेता हूँ। बाय नो पे क्लिक करने के बाद स्किप एंड कंटिन्यू में मुझे क्लिक कर लेना है। इसके बाद ऑर्डर समरी आ जाएगा, जिससे आपका एड्रेस ऊपर में देखने को मिल जाएगा। तो आप एड्रेस अपना डाल लीजिएगा सही सही। इसके बाद नीचे में आइएगा। नीचे में आने के बाद आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। तो गाइजर कंटिन्यू पे जब आप क्लिक कर लोगे तो पेमेंट का मेथड आ जाएगा, आप किस कहाँ से आप पेमेंट करना चाहते हो। तो गाइजर सबसे पहले मैं, मुझे तो पेमेंट नहीं करना है, मुझे तो ईएमआई करना है। तो मैं ई एम आई यहाँ पे ईएमआई का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। तो आप वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। जब आप इसे क्लिक कर लोगे, इसके बाद बजाज फाइनेंस का जो होता है वो ईएमआई का कार्ड भी आता है। अगर वो आपके पास है तो वो कार्ड आप लगा सकते हैं। अगर आपके पास ऐसा नहीं है तो क्रेडिट कार्ड तो होना इसमें आवश्यक है। अगर क्रेडिट कार्ड है आपके पास तो आप आसानी तरीके से यहाँ पे ऑर्डर कर सकते हो। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं सारा प्रोसेस और वीडियो बना के मैं आपको बता दूंगा कि क्रेडिट कार्ड आप कैसे ला सकते हैं। जैसे मेरे पास क्रेडिट कार्ड एसबीआई का है तो मैं डायरेक्टली एसबीआई पे क्लिक कर लूँगा और करने के बाद यहाँ पे नीचे में आपको आ जाना, यहाँ पे सारा डिटेल आपको मिल जाएगा। तीन मंथ के लिए चाहिए तो आपको चौदह परसेंट लग रहा है और छः मंथ के लिए भी चाहिए तो चौदह परसेंट ही लगेगा। इस तरीके से सारा डिटेल आपको मिल जाएगा यहाँ पे। तो अच्छे तरीके से आप इसे पढ़ लें। इसके बाद नीचे में आके कंटिन्यू पे क्लिक कर लें। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना कार्ड नंबर डाल देना है। यहाँ पे देखिए कार्ड नंबर, जैसे आपके पास क्रेडिट कार्ड नंबर है तो वो डाल दीजिए। यहाँ पे एक्सपायरी डेट, वैलिड डेट जो होता है वो भी आपको यहाँ पे साथ ही में डालना पड़ेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। गैस मुझे तो ऑर्डर नहीं करना है इसलिए मैं नहीं डालूंगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। क्योंकि मैंने यहाँ पे कार्ड नंबर नहीं डाला है इसलिए रिक्वायर्ड यहाँ पे कार्ड नंबर बहुत ही ज़रूरी है। तो गैस सबसे पहले आपको क्रेडिट कार्ड बनाना होगा। तो मैं अगले वीडियो में ये ज़रूर पोस्ट करूँगा क्रेडिट कार्ड कैसे बनाया जाता है। तो वीडियो को अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और मैं नेक्स्ट वीडियो यही लाने वाला हूँ कि अगर जिनके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं।